जय श्रीमन नारायण गुरुजी। गुरुजी, मेरा आज आपसे एक प्रश्न है और कुछ मेरा एक मित्र है जो यहाँ आया नहीं है, उसने मुझसे आपसे एक प्रश्न पूछने को कहा है। गुरुजी, पहले मेरा प्रश्न यह है कि मैं आज FACEBOOK में एक पढ़ रहा था कथा एक नम्रवान नाम की, उसमें था मतलब टॉपिक ये था कि क्या वास्तव में भगवान शिव को भस्मासुर का डर था। तो उसमें लिखा था कि एक नम्रवान नाम का व्यक्ति था जो भगवान नारायण से अत्यधिक प्रेम करता, लेकिन शंकर जी में उसकी थोड़ी सी भी रुचि नहीं थी, बल्कि वो भगवान शिव के भक्तों से द्वेष करता था। तो भगवान नारायण की भक्ति जब वो करता था तो शिव भक्ति की भी मतलब बहुत निंदा करता था। तो उसके गुरुजी ने उन्हें समझाया कि ऐसा मत करो, भगवान नारायण ही एक रूप में भगवान शिव के रूप में रहते हैं, उनसे वैर करोगे तो तुम नरक ही जाओगे, हरि हर भेदी नरकगामी करके। तो, तो भी वो शिष्य नहीं सुना। तो एक दिन उसके गुरु जी ने उन्हें श्राप दे दिया कि तू जा, अगले जन्म में भगवान नारायण से भगवान नारायण की भक्ति करेगा, सॉरी मतलब नारायण से द्वेष करने के कारण ही तेरी मृत्यु होगी। तब वो अगले जन्म में भस्मासुर बना और भगवान शिव की तपस्या किया और उनसे यह वर मांगा कि मैं जिसके ऊपर हाथ रखूं वो भस्म हो जाए। तो फिर वो भगवान शिव के ऊपर ही भस्म करना चाहा। उसमें लिखा था कि भगवान शिव त्रिकालदर्शी है, उन्हें यह ज्ञात था कि इसके पिछले जन्म के श्राप के कारण इसकी मृत्यु भगवान नारायण के हाथों होनी है। तो इस कारण भगवान शिव लीला करने के लिए वहां पर से भागे, वरना वो चाहते तो अपने तीसरे नेत्र से उसे भस्म कर सकते थे और अपने त्रिशूल को छोड़कर भी उसकी हत्या कर सकते थे। तो क्या ये सत्य है? क्योंकि
हाँ, हाँ सही है।
जी दूसरा प्र, जी दूसरा प्रश्न मेरे मित्र महाराज जी, दूसरा प्रश्न मेरे मित्र का है कि जो आप जो उसने मुझसे पूछने को कहा है कि आप कहते हो कि भागवत पुराण में दस लक्षण है और जिस पुराण में सबसे अधिक लक्षण होंगे वो सर्वमान्य होगा।
हरि हरि और न भेदा, ठीक है। हरि और हर में भेद नहीं करना चाहिए।
तो वो स्कंद पुराण पढ़ रहा था तो उसमें लिखा था कि जब ब्रह्मा जी के असत्य के बोलने के कारण भगवान शिव ने उन्हें श्राप दे दिया कि अब से आपकी कहीं पूजा नहीं होगी, तब ब्रह्मा जी पूछते हैं कि हे प्रभु, यदि कभी कोई मेरी तपस्या करेगा और मुझसे मोक्ष मांगे तो क्या मैं मोक्ष नहीं दे सकता? तब भगवान शिव ब्रह्मा जी से कहते हैं कि हे ब्रह्मा, मोक्ष देने का अधिकार केवल मुझे और नारायण को ही है। मैं नारायण के नाम के बल से अपने भक्तों को मोक्ष दूंगा और नारायण अपने भक्तों को मेरे नाम के बल से मोक्ष देंगे। तो वो यही पूछना चाह रहा था कि क्या मतलब भागवत पुराण की बात को माना जाए कि केवल नारायण ही मोक्षदाता है या स्कंद पुराण की इस बात को भी मान्यता प्रदान की जाए?
सारी बातें सही हैं। भगवान जिसको अधिकार दे दें, भगवान आपको अधिकार दे दें कि भाई तुम मोक्ष दे दो तो आप दे सकते हैं, तो शिव जी को अधिकार दे देंगे तो शिव जी दे देंगे, इसमें क्या बड़ी बात है।
और तीसरा प्रश्न यह था, उसी का ही है, जैसे परसों एक महिला ने आपसे पूछा कि शनिदेव की भक्ति के बारे में, तो आप बताते हो कि जासु नाम बल शंकर काशी, देवत सदा सब ही समगति अविनाशी, कि भगवान शिव काशी में मरने वाले को भगवान श्री राम के नाम के बल से ही मोक्ष देते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल।
और ये स्कंद पुराण में भी तो वर्णित ही है। तो मतलब तो क्या कि शनिदेव किसी के कान में राम नाम बोलकर मोक्ष नहीं दे सकते?
हाँ दे सकते हैं
जी धन्यवाद गुरुजी।
बिल्कुल।
एक और विनती है मेरी आपसे।
राम नाम ही कृष्ण नाम ही मोक्ष देने के अधिकारी हैं।
जी।
भगवान श्रीमन नारायण का नाम ही मोक्ष। किसी की शरण में जाओ, जब तक ये नाम नहीं होंगे मोक्ष नहीं होगा, शरणागति नहीं होगी तब तक।
गुरुजी, और आपसे मेरी एक विनती है, जैसे कि आपकी कथा को सुनने और पुराणों के अध्ययन करने से भगवान श्री हरि और हर में मेरी जो मतलब भेद, मतलब मैं भेद नहीं करता, ये चीज़ मुझ में उत्पन्न हुई, ये धारणा मेरी आपसे विनती है कि आप हर कथा में भगवान विष्णु और भगवान शंकर में भेद ना करने को कहे। धन्यवाद। जय श्रीमन नारायण।
जरूर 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 जरूर।